तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दो दिग्गज कंपनीज के बारे में जिनके आज आए हैं क्वार्टर थ्री के रिजल्ट, जिसका सभी को देखिए यहाँ पर इंतजार रहता है। तो इस वीडियो में हम डिटेल एनालिसिस करने वाले हैं रिजल्ट का, कैसा रहा है परफॉर्मेंस और स्ट्रीट एस्टिमेट्स के हिसाब से कैसी रही है दोनों कंपनीज की परफॉर्मेंस, वो भी चेक करेंगे। आगे की रणनीति, टेक्निकल चार्ट पे लेवल्स, किस कंपनी में अभी बाइंग करनी है, किसको अभी अवॉइड करना है, विद रैशनल डिस्कस करेंगे। बने रहिए वीडियो के साथ। तो सबसे पहले हम यहाँ पर बात करेंगे one and only H D F C bank. जी हाँ दोस्तों, प्राइवेट सेक्टर लीडिंग बैंक है, टॉप नॉच बैंक है और टॉप नॉच परफॉर्मेंस अगेन एक बार फिर से हमको क्वार्टर थ्री में आती हुई देखने को मिली HDFC bank से। तो अगर हम नेट इंटरेस्ट इनकम की बात करें तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर 9.4% की गजब की ग्रोथ है, ईयर ऑन ईयर 24.6% की growth, which is really really amazing. Pre provisioning operating profit PPOP की बात करें, यानी कि प्रोविजंस निकाल के कितना ऑपरेटिंग प्रॉफिट कंपनी ने यहाँ पर, अ, पोस्ट किया, तो देखिए क्वार्टर ऑन क्वार्टर 9.4% की ग्रोथ है, ईयर ऑन ईयर 13.4% की growth, which is a big positive. PAT की बात करें, देखिए year on year fifteen point sorry quarter on quarter 15.6% की ग्रोथ और ईयर ऑन ईयर 18.5% की ग्रोथ। बहुत बड़ा यहाँ पर दोस्तों एक ये ग्रोथ का नंबर है, क्योंकि देखिए अमेजिंग चीज़ यहाँ पर क्या है कि HDFC bank जिस स्केल पे काम करती है, जिस स्केल पे ऑपरेट करती है, इतने बड़े AUM को ये कंपनी मैनेज करती है and it still manages to grow almost 20%, which is really incredible. Incredible performance हमको क्वार्टर थ्री में HDFC bank की तरफ से आती हुई देखने को मिली है। ऑलमोस्ट हर मैट्रिक पे आप देखिए एसेट क्वालिटी यहाँ पर बैंक ने मेंटेन किया है, तो एसेट क्वालिटी में भी हमेशा से टॉप नॉच रहा है HDFC bank. तो स्टिल 20% की ग्रोथ इतने बड़े मार्केट कैप पे, इतने बड़े AUM पे, मतलब अनबिलीवेबल। आप समझ सकते हैं कि कितनी ज़बरदस्त यहाँ पर अपॉर्चुनिटी है, हेडरूम फ्रॉम ग्रोथ है इंडिया में, क्रेडिट ग्रोथ कितनी शानदार हमको यहाँ पर आती हुई देखने को मिलेगी। आगे की अपॉर्चुनिटी भी HDFC bank के लिए मुझे लगता है बहुत ज़बरदस्त है। आप देखिए स्टिल यहाँ पर, अ, इतना अच्छे तरीके से ग्रो कर रही है और मतलब हर पैमाने पे आप देखिए कि आप एस्टिमेट्स को जो पोल था उसको यहाँ पर बीट किया है, नेट इंटरेस्ट इनकम में भी, प्रॉफिट में भी। अगर यहाँ पर हम दूसरे पैमाने पे देखें, जो मैं देख रहा था मैट्रिक्स, अभी डिपॉजिट ग्रोथ भी यहाँ पर 20% है और ब्रांचेस अब की बार हाईएस्ट एवर कंपनी बैंक ने यहाँ पर ब्रांचेस भी ऐड की है। तो मतलब आगे का जो विजन है HDFC bank का वो क्लियर नज़र आ रहा है। जो मार्केट अपॉर्चुनिटी है उसको कंप्लीटली यहाँ पर ग्रैब करना चाह रही है और मेरे हिसाब से यहाँ पर मार्केट शेयर कैप्चर कर रहा है HDFC bank. तो HDFC bank मुझे लगता है दोस्तों डेफिनेट बाय है, कोर पोर्टफोलियो स्टॉक है। यहाँ पर मतलब सेकंड थॉट आना ही नहीं चाहिए कि क्यों इस बैंक को हमको बाय नहीं करना चाहिए। अब टेक्निकली भी बात करें तो कंटिन्यूस अप ट्रेंड में हमको देखने को मिल रहा है, हालांकि काफ़ी लंबा कंसोलिडेशन चला है, लेकिन डाउन ट्रेंड में स्टॉक हमको आता हुआ देखने को मिल, नहीं मिला है, जो कि एक अच्छी चीज़ है। आप देखिए stage two up trend consolidation में है, जैसे ही एक बार सत्रह सौ बीस के आसपास का लेवल ब्रेकआउट ब्रेकआउट देगा, उसके बाद एक ज़बरदस्त तेज़ी हमको यहाँ पर आती हुई देखने को मिल सकती है। तो core portfolio स्टॉक है, अगर ये गिरता है स्टॉक तो मेरे ख्याल से 1500 के आसपास ट्रक लोड यहाँ पर किया जा सकता है। core portfolio स्टॉक है, अपनी क्वांटिटी को यहाँ पर आप बढ़ा सकते हैं, बाय ऑन डिप्स इस स्टॉक में कर सकते हैं। इसमें कोई भी सोचने की यहाँ पर मुझे लगता है कि दिक्कत नहीं है, क्योंकि 20% ग्रोथ अभी भी यहाँ पर आती हुई देखने को मिल रही है और लॉन्ग टर्म कंसिस्टेंट ये जो है कंपनी बैंक ये ग्रो हो रहा है और आगे भी ग्रो होता रहेगा। बाकी अगर आपको लगता है कि बहुत बड़ा बैंक हो चुका है, कितनी ग्रोथ आएगी, तो 20-30% ग्रोथ आप चाह रहे हैं, तो फिर आप एक्सपेक्टेशन को अगर यहाँ पर बहुत ज़्यादा रखेंगे तो मेरे हिसाब से उस प्रकार की ग्रोथ ना मिलेगी HDFC bank में। लेकिन कंसिस्टेंट मुझे लगता है ये आराम से कंपनी लंबे समय तक, आराम से ये बैंक लंबे समय तक 15 से 18% तक ग्रो हो सकता है, क्योंकि जैसा मैंने कहा कि मार्केट जो है बहुत बड़ा है, क्रेडिट ग्रोथ पिछले दशक में इतनी नहीं आई जितना अभी यहाँ पर हमको आती हुई देखने को मिल रही है। तो ये हो गया दोस्तों पहला बैंक, तो इसके शानदार नंबर रहे हैं, तो इसको डेफिनेटली अगर गिरता है तो बाय कर सकते हैं, अगर भागता है तब भी बाय कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब सेकंड जो एक और दिग्गज है वो है एवेन्यू सुपर मार्ट्स। जी हाँ, तो ये एक और गजब की कंपनी है, गजब का यहाँ पर बिजनेस मॉडल है, इसके भी नंबर आ चुके हैं, कंपनी अपडेट हमने देख ही ली थी। तो रेवेन्यू में यहाँ पर 24.7% की ग्रोथ है, जो कि बहुत अच्छी ग्रोथ है, लेकिन पैट ग्रोथ यहाँ पर थोड़ा सा जो है चिंता का विषय देखने को मिल रहा है। मात्र देखिए 9.4% की पैट ग्रोथ हमको यहाँ पर देखने को मिल रही है। वैल्यूएशन बहुत ज़्यादा मिलते हैं तो यहाँ पर उस हिसाब से ईपीएस ग्रोथ हमको देखने को नहीं मिली है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर ईपीएस यहाँ पर कंपनी का डाउन होता हुआ नजर आया है और फ्लैट रहा है। आप मान के चलिए ऑलमोस्ट ईयर ऑन ईयर भी यहाँ पर फ्लैट ईपीएस ग्रोथ है। और उसके पीछे रीज़न ये है कि देखिए रेवेन्यू डेफिनेटली राइज हुआ है, बट ईपीएस में ग्रोथ क्यों नहीं आई? क्योंकि यहाँ पर इन्फ्लेशन की वजह से जो इनका डिस्क्रिशनरी कैटेगरी है वो यहाँ पर थोड़ा सा डिमांड वहाँ पर हर्ट हुई है। जी हाँ, तो डिमांड वहाँ पर हर्ट हुई है और डिस्क्रिशनरी कैटेगरी में से भी अच्छा खासा रेवेन्यू इनका आता है, 60% तो आई थिंक एसेंशियल से आता है, बाकी का सारा डिस्क्रिशनरी में आप कंसिडर कर सकते हैं। जो नॉन एफएमसीजी है और जो ब्रांडेड अपैरल वाला इनका जो बिजनेस है वहाँ पर ये पूरा डिस्क्रिशनरी है, तो वहाँ पर इन्फ्लेशन की वजह से हिट होता हुआ नज़र आया है। तो ग्रोथ बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है, लेकिन जैसा हमने बात हमेशा की है कि एवेन्यू सुपरमार्ट अगले आने वाले 10-15 साल की कंपनी है, तो थोड़ा यहाँ पर अगर स्टॉक गिरता है तो इसको ऐड किया जा सकता है। मात्र 4 स्टोर ऐड किए हैं इस क्वार्टर में, ये एक और नेगेटिव है। स्टोर एडिशन होना बहुत ज़रूरी है, स्टोर अगर ग्रोथ नहीं आएगी तो यहाँ पर फिर थोड़ा सा परेशानी हमको देखने को मिल सकती है। अब यहाँ पर एस्टिमेट्स की बात करें तो डेफिनेटली यहाँ पर एस्टिमेट्स भी मिस होते हुए नज़र आए हैं, मार्जिन्स यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट होते हुए नज़र आए हैं, इसकी वजह से स्टॉक में प्रेशर रह सकता है। और टेक्निकली भी आप बात करें तो शॉर्ट टर्म अगर ट्रेंड देखें तो थोड़ा सा नेगेटिव यहाँ पर नज़र आ रहा है। शॉर्ट टर्म डाउन ट्रेंड है, ये इसका एक हाई बना था, उसके बाद आप देखिए यहाँ पर लोअर हाई हमको बनता हुआ देखने को मिल रहा है। तो कहीं ना कहीं ये एक लोअर हाई लोअर लोज वाली सिचुएशन नज़र आ रही है। तो इसको अभी मुझे लगता है अवॉइड करना चाहिए। जब तक देखिए हायर हाइज हायर लोज ना बने तब तक अभी बाय मत कीजिए। हालांकि लॉन्ग टर्म वाले इसको अभी मुझे लगता है थोड़ा सा होल्ड कीजिए, अभी बाय मत कीजिए। इसको ये तैंतीस सौ पे आएगा तब बाय किया जा सकता है, और उसके नीचे जितना भी गिरेगा, तैंतीस सौ के नीचे जितना ही गिरेगा फिर वहाँ से वैल्यू इमर्ज होती हुई नज़र आ सकती है। क्योंकि अभी शॉर्ट टर्म इन्फ्लेशन का इशू है, लेकिन ये लॉन्ग टर्म इशू नहीं है। लॉन्ग टर्म टेलविंड्स इस बिजनेस में अच्छी नज़र आती है। dmart अच्छा है, मैनेजमेंट बिजनेस अच्छा है, मैनेजमेंट अच्छा है, सारी चीज़ अच्छी नज़र आती है। तो अभी जो निवेशित है निचले स्तरों से अभी कुछ मत कीजिए, इसको बाय मत कीजिए। मेरे ख्याल से तैंतीस सौ के आसपास आएगा तब इसमें फ्रेश बाय किया जा सकता है। बाकी आप अपना डिसीजन अपने हिसाब से यहाँ पर ले सकते हैं। आई होप दोस्तों वीडियो यहाँ पर इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपका क्या ओपिनियन है HDFC bank and DMart को लेकर, रिजल्ट को लेकर, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपका ओपिनियन भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा, वीडियो लाइक करके जाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.